Welcome to my YouTube channel Boffin Adarsh में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं टीकमगढ़ ज़िले के बारे में। आज हम जानेंगे टीकमगढ़ ज़िले के बारे में कुछ ज़रूरी जानकारी, कुछ इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण जानकारी। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप मैप में देख पा रहे हैं, टीकमगढ़ ज़िले को शो किया गया है, येलो कलर से शो किया गया है। आइए पॉइंट बाय पॉइंट चर्चा करते हैं। पहले फर्स्ट पॉइंट की बात करें, फर्स्ट नंबर है टीकमगढ़ प्राचीन नाम। टीकमगढ़ का प्राचीन नाम टेहरी था। सत्रह सौ तिरासी ईस्वी में ये ओरछा राज्य की राजधानी था। सेकेंड नंबर है टीकमगढ़, टीकम भगवान श्री कृष्ण का एक नाम है, इसी कारण टीकमगढ़ का नाम टीकमगढ़ पड़ा। तीसरे नंबर की बात करें, टीकमगढ़ को बुंदेलों की शौर्य भूमि भी कहा जाता है, शौर्य भूमि भी कहा जाता है। फोर्थ नंबर है ओरछा राज्य को रुद्र प्रताप सिंह द्वारा स्थापित किया गया था। फाइव नंबर है टीकमगढ़ जिला पीतल उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। सिक्स नंबर है टीकमगढ़ से काटकर बावनवा जिला निवाड़ी एक अक्टूबर 2018 को बनाया गया था। सेवन नंबर है सत्रहवीं लोकसभा 2019 के प्रमोटेड स्पीकर एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र खटीक टीकमगढ़ लोकसभा सीट से सांसद हैं। आठवां नंबर है टीकमगढ़ ईश्वरी जागनिक घाघ लोक कवियों की भूमि रही है। नाइन नंबर है जटाशंकर झरना एक प्रसिद्ध तीर्थ एवं पर्यटन स्थल है। दसवें नंबर की बात करें, बलदेवगढ़ का किला टीकमगढ़ जिले में स्थित है। इसका निर्माण महाराजा विक्रमाजीत विक्रमजीत ने करवाया था। ग्यारह नंबर है बलदेवगढ़ को पर्यटन नगर घोषित किया गया है। बारह नंबर है बलदेवगढ़ क्षेत्र सुपारी के लिए प्रसिद्ध है। तेरह नंबर है बांस सुजारा बांध धसान नदी पर टीकमगढ़ एवं छतरपुर जिले की सीमा पर स्थित है। फोर्टी नंबर चौदह नंबर की बात करें, चंदेल शासकों ने तालाबों का निर्माण करवाया था। पंद्रह नंबर है मदन सागर झील जतारा टीकमगढ़ में स्थित है। सोलह नंबर है पायोराज जैन तीर्थ स्थल टीकमगढ़ जिले में स्थित है। सत्रह नंबर है कुंडेश्वर मंदिर टीकमगढ़ में स्थित है। अठारह नंबर है कुंडेश्वर का मेला टीकमगढ़ जिले में लगता है। अगले पॉइंट की बात करें, नाइनटीन नंबर है सुनौराखिया औद्योगिक विकास केंद्र टीकमगढ़ में प्रस्तावित है। बीसवां नंबर है तालकोठी नाजरबाग मंदिर, कुंड महादेव मंदिर, बारीघर, बलदेव जी का मंदिर, मदन सागर झील आदि धार्मिक एवं पर्यटन स्थल टीकमगढ़ जिले में स्थित है। ट्वेंटी वन इक्कीस नंबर की बात करें, जिले की प्रमुख नदियाँ बेतवा, घसाना, जामुनी आदि हैं। ये थी कुछ डिटेल्स वाइज चर्चा आप करते हैं। टीकमगढ़ मध्य प्रदेश का एक शहर और जिला मुख्यालय है। शहर का मूल नाम टेहरी था, जो अब पुरानी टेहरी के नाम से जाना जाता है। तेरह सौ सत्रह सौ सॉरी सत्रह सौ तिरासी ईस्वी ओरछा विक्रमजीत विक्रमजीत सत्रह सौ छिहत्तर से लेकर अठारह सौ सत्रह ईस्वी के शासक थे। इन्होंने ओरछा से अपनी राजधानी टेहरी जिला टीकमगढ़ में स्थानांतरित कर दी थी। टीकमगढ़ टीकम श्री कृष्ण का एक नाम है, इसी के कारण यहाँ का नाम टीकमगढ़ पड़ा। टीकमगढ़ जिला बुंदेलखंड क्षेत्र का एक हिस्सा है। यह जामनी, बेतवा और धसान की एक सहायक नदी है के बीच पठार पर स्थित है। ये थी टीकमगढ़ डिस्ट्रिक्ट की कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे वीडियो में, देखते रहिए। धन्यवाद।